स्वागत है आपका प्रफटीजिन पूने के नए आपीसिट में मेरा नाम है आकाश और चलिए वीडियो शुरू कर रहा ये मिल साथ तो दोस्तों आप मेरे पीछे देख सकते हो ये एक 3BHK का रोहाउस है इसका जो प्लॉटिंग साइज है वो भी साइड में आपको साइड में आपको साइड याड मिल जाता है जहाप प्लांटिशन कर सकते हो और एंटर करते ही आप देख सकते हो ये आपका है लॉबी स्पेस अब देखे जैसे कि हम एक विला के अगर बात करते हैं कि लिविंग एरिया में आपको ये डबल हैट मिलती है तो दोस्तों आभी आपने देखा ये आपका जो लिविंग एरिया है ये स्टेर्स किचन एरिया कितने प्रॉपरली डिजाइन किया गया है इस पर्टिकुलर रोहाउस का मुझे डिजाइन इसले भी पसंद आया इसके विंडोज आप देखिए सारे ही फुल लेंट विंडोज है यहाँ पे और इतने सारे विंडोज है आप एक बार फिर से चेकर मारके देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ विंडोज ग्राउन फ्लोर पे ही है और मेरे उपर भी अगर आप एक नजल डालो गए तो जैसे ही आप उपर देख सकते है उपर ओर फ्लोर पे भी सारे विंडोज है यह जो लिविंग है 22 by 16 सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पर इहां पर अपना टीवी यूनिट प्लैन कर सकते हो और जैसे ही लिविंग से हम डाइनिंग एरिया में आते हैं तो यह सेपरेट लिपन तो यहां पे आपका साइड यार्ड का गार्डन आ जाएगा उसके बाद में आपका कमपाउंड आता है और यहां से आप एक बार चेक करिए दोस्तों कितना आपको यह लंबा स्पेस मिलता है तो दोस्तों अभी तक हमने देखा कि काफी स्पेशियस लग रहा है यह अब यहां पे लिविंग किचन आपने देख लिया है यहां पे एक गैस बैड्रूम भी है और उपर दो मिलता है और इसे के साथ में आपको आटेश वाश्रूम भी मिलता है एक बढ़िया वाश्रूम मिलता है आप चेक कर लिए इसको एक बार तो अब चलिए चलते हैं आपके बाकी के दो बैड्रूम की तरब मैं अब खड़ा हूं फर्स्ट फ्लोर पे यह उपर आने के बाद आपको एक छोटी सी लॉबी मिल जाती है राइट हैंड साइड में यह है किट्स बैड्रूम आपका मास्टर बैड्रूम देखा किट्स बैड्रूम में यहां एक बालकनी मिलती है आपको और वाकिंग जो कि इतना बड़ा स्पेस के लिए रखा है तो अब चलिए चलता है आपके मास्टर बेड्रूम की तरफ यह स्पेस अपने देखी लिया है यह उपर टेरस पे जाती है टेरस भी हम लोग चलेंगे उससे पहले हम देखेंगे आपका मास्टर बैड्रूम मास्टर बेड्रूम का जो साइज है तो 16 फीट का साइज है अब देख सकते हो एक किंग साइज का बैड रखने के बाद भी आप स्पेस देख सकते हो एक फुल लेंथ विंडो आपकी है यहां पर यहां से आपका संलाइट और वेंटिलेशन और यह होने के बाद यह है आप आपका वॉकिंग वॉट्रोफ स्पेस इसके बाद में है आपका वॉश्रूम जो की बहुत भी लग्जरिस वॉश्रूम है एक बाद देख लीजिए आप तो चलिए अब चलते हैं टैरेस पे यह आपका बढ़िया सा टैरेस और यह आपका सुन्दर सा व्यूव यह आपको 1.8 CR में 1.80 CR के प्राइज में मिलता है इसका साइज आप देखोगे 1700 स्क्वेर फीट का प्लॉटिंग साइज है और 1700 स्क्वेर फीट का कार्पेट साइज है इतना ही नहीं यहाँ पे आपको 4BHK का रोहाउस भी मिलता है उसका अगर साइज और प्राइज देखा जाए तो यहाँ पे आपको 2500 स्क्वेर फीट का प्लॉट का साइज है और 2500 स्क्वेर फीट आपको कार्पेट साइज मिलेगा उसका प्राइज है 2.60 CR से स्टार्टिंग है तो उसका भी वीडियो मैं आपको दिखा दूँगा और ऐसे प्रापर्टी रिलेटेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर सब्सक्राइब जरूर करिए और इस पर्टिकुलर प्रोजेक के बारे में जानने के लिए इस पर्टिकुलर र सब्सक्राइब करें और रुकिए वीडियो अभी एंड नहीं हुआ है 4BH के सैंपल रोहाउस का जो वीडियो है वो देख के जाए हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है कर दो हुआ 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 है झाल मेरा नाम है आकाश प्रॉपर्टीजिन पूने के चैनल से धन्यों एल दो एल दोूने के चैनल से चैनल से चाश भो आ इर साव कि चैनल से से ताह, ताह भूज एल को बाद़